नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार मौर्य, प्रखर इंडिया यूट्यूब मंच पे आपका स्वागत है। 2024 का लोकसभा चुनाव समाप्त हो गया। लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में बेहतरीन प्रदर्शन किया। बेहतरीन प्रदर्शन के बाद सभी पार्टियों के सांसदों ने शपथ ले लिया है। वहीं पर अब जो चर्चा छिड़ गई है उपचुनाव, यानी कि उत्तर प्रदेश की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होगा, जिसमें से 9 ऐसे विधायक हैं जो सांसद बन चुके हैं। खास करके समाजवादी पार्टी की उन सीटों पर नजर है लोगों की जहां से समाजवादी पार्टी के विधायक थे और वो सांसद बन चुके हैं। क्या समाजवादी पार्टी उन सीटों को बचा पाएगी और क्या भारतीय जनता पार्टी उन सीटों को बचा पाएगी जहां से भारतीय जनता पार्टी या एनडीए के विधायक थे और अब सांसद बन चुके हैं? तो टिकट किसे मिलने जा रहा है, हम आपको इस वीडियो में मिल्कीपुर विधानसभा सीट की बात करेंगे और आपको हम आंकड़ा जरूर बताते हैं। उसी आंकड़े के आधार पर टिकट मिलता है, उसी आंकड़े के आधार पर पार्टियां चुनाव जीतती हैं। चुनाव हारना जीतना सारा आंकड़ों का खेल है, जातिगत समीकरण का खेल है, पार्टियों के समीकरण का खेल है। आपकी जो भी राय होगी आप अपनी राय जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। पति और पत्नी इतिहास में इन्होंने नाम दर्ज कर लिया है कि पति और पत्नी लगातार अपने बेस्ट परफॉर्मेंस से अब की बार 2024 में चुनाव जीते हैं। दोनों पति और पत्नी संसद भवन में आपको देखने को मिलेंगे। और हम बात करते हैं यहाँ पर असली राम भक्तों की जीत हुई है। असली राम भक्त कौन है? अवधेश प्रसाद। मैं आपको बता दूं, जो लोग दावा करते हैं सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठ करके जय श्री राम का नारा लगाते हैं, तो मैं उनको असली राम भक्त नहीं मानता हूं। मैं व्यक्तिगत तौर पर उनको नहीं मानता हूं, क्योंकि मैं एक गांव के परिवेश से आता हूं। हमारे गांव में जो प्रचलन है, हेलो हाय करने का प्रचलन नहीं है। हमारे गांव में जय राम, जय सिया राम, सीता राम करने का प्रचलन है। क्योंकि आप जब गांव में देखेंगे, गांव में चाहे दलित बस्ती होगी, चाहे बैकवर्ड बस्ती होगी या कोई भी बस्ती हो, वहां पर आप देखेंगे किसी के नाम के आगे राम होगा, किसी के नाम के पीछे राम होगा। जैसे राम जियावन, राम खिलावन, रामदास ना रामपाल, किसी के नाम के आगे राम होगा, किसी के नाम के पीछे राम होगा। जो जय राम बोलता है उसी को मैं असली वाला राम भक्त मानता हूं, और जो जय श्री राम बोलता है उसको मैं डुप्लीकेट वाला मानता हूं। इसलिए क्योंकि वो दिखावटीपन होता है केवल बस। हम लोगों के यहाँ जय राम बोला जाता है। तो इन्होंने कहा चुनाव जीता अयोध्या प्रसाद सांसद बन चुके हैं। जिस अयोध्या को लेकर के तमाम इवेंट हुए, आपने देखा इतने बड़े-बड़े इवेंट हुए कि भारतीय जनता पार्टी पूरे इवेंट को कहीं ना कहीं पूरे विश्व लेवल पर प्रचार किया और जब भारतीय जनता पार्टी वहीं पर हार गई, जिस अयोध्या में भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा सा इवेंट किया था, तो लोगों को लगा कि भारतीय जनता पार्टी में कुछ ना कुछ तो कमियां हैं ही, कमियां तो बहुत हैं। आप यहां देखेंगे अवधेश प्रसाद को जो वोट मिला पांच लाख चौवन हजार दो सौ नवासी और लल्लू सिंह को जो वोट मिला चार लाख निन्यानवे हजार सात सौ बाईस। तो अगर हम आंकड़ों की नजर डालें तो कहां अयोध्या फैजाबाद लोकसभा सीट में पांच विधानसभा सीटें हैं, पांच विधानसभा सीटों में समाजवादी पार्टी को एक लाख चार वोट मिला, एक लाख चार वोट, और भाजपा को एक लाख चार हजार छह सौ इकहत्तर। यानी कि जिस विधानसभा सीट के अंतर्गत मंदिर आती है वहां पर बीजेपी को ज्यादा वोट मिला है, बीजेपी को वहां पर सपा से ज्यादा वोट मिला है। लेकिन हम बात तो कर रहे हैं पूरे लोकसभा की, तो बात होगी पूरे लोकसभा की। रुदौली में सपा को एक लाख चार हजार एक सौ तेरह वोट और रुदौली में भाजपा को बारह हजार चार सौ दस वोट, यानी कि रुदौली में भारतीय जनता पार्टी पीछे रही और बहुत पीछे रही। आपके सामने सारे आंकड़े दिख रहे हैं। मिल्कीपुर में जहां से विधायक अवधेश प्रसाद थे, इनको मिला पंचानवे हजार छह सौ बारह वोट, भाजपा को मिला सतासी हजार आठ सौ उन्यासी वोट, यानी कि मिल्कीपुर में भी बीजेपी हार गई। अगला नंबर आता है बीकापुर। बीकापुर में सपा को एक लाख बाईस हजार पांच सौ तिरालीस और भाजपा को बानवे हजार आठ सौ उनसठ वोट, और दरियाबाद में सपा को एक लाख इकतीस हजार दो सौ सतहत्तर और दरियाबाद में भाजपा को एक लाख इक्कीस हजार एक सौ तेईस, यानी कि पांच विधानसभा सीटों पर चार में बीजेपी हार गई, केवल एक सीट पर जीती थी, वो थी अयोध्या। अयोध्या में भी चार हजार छह सौ इकहत्तर वोटों से मात्र जीती थी। अब मैं ले चलता हूं अवधेश प्रसाद के बारे में थोड़ी जानकारी देखिएगा। चौवन हजार पांच सौ सड़सठ वोटों से चुनाव जीते, एक साल कम अस्सी साल के हैं। इसी उम्र को लेकर के एक कोई बाबा हैं, राजू दास क्या बोलते हैं, उनका नाम याद करना थोड़ा कठिन लगता है हमको, इसलिए कि उन्होंने इनको श्राप दिया। किसी के बारे में कोई गलत बोलता है तो बहुत बुरा लगता है। उन्होंने कहा वृद्ध हो चुके हैं, मर जाएंगे, उपचुनाव होगा, भारतीय जनता पार्टी पाँच लाख वोटों से जीत लेगी, भारतीय जनता पार्टी ने इनको जानबूझकर जितवा दिया, ऐसी ऐसी बातें करते हैं। ऐसे बाबा बूबा को मैं मानता उनता नहीं हूँ। तो इनकी जो शिक्षा है लॉ ग्रेजुएट, नेटवर्थ पाँच दशमलव दो नौ करोड़ और इनके ऊपर केवल एक केस है। नौ बार विधायक, छह बार मंत्री रहे हैं। वर्तमान में सपा के जनरल सेक्रेटरी पद पर हैं और क्षेत्र में बहुत अच्छी पकड़ है। यादव हैं, मुस्लिम हैं, पिछड़ा हैं और स्थानीय सांसद के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी भी थी। और लल्लू सिंह पिछली बार जीते थे पैंसठ हजार चार सौ सतहत्तर वोटों से, अब की बार हार गए। अगला नंबर आता है कि यहां पर थोड़ा सा आंकड़ा मैं आपको और दिखाना चाहता हूं। मिल्कीपुर में अभी मैंने आपको दिखाया सपा सात हजार सात सौ तैंतीस वोटों से आगे रही। यही मिल्कीपुर में विधानसभा का चुनाव होने वाला है। और अगला नंबर आता है 22 में अवधेश प्रसाद तेरह हजार तीन सौ अड़तीस वोटों से चुनाव जीते थे, यानी कि अवधेश प्रसाद का खुद का वोट खुद की विधानसभा में कम हुआ है। ठीक है, अगला नंबर आता है 2017 में बाबा गोरखनाथ चुनाव जीते थे केवल सत्ताईस सौ सत्ताईस वोटों से यहां पर। अगला 2012 में अवधेश प्रसाद चुनाव जीते थे चौंतीस हजार दो सौ सैंतीस वोटों से। तो आप यहां समझ सकते हैं ये बहुत बड़ा मार्जिन है। अगर हम बात करें तो यहां पर टिकट का, टिकट की एक लंबी फेहरिस्त है, लेकिन समाजवादी पार्टी यहां पर टिकट अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत प्रसाद को देने जा रही है। क्यों देने जा रही है? क्योंकि अवधेश प्रसाद से बड़ा कोई वहां पर नेता नहीं है। अवधेश प्रसाद से बड़ा कोई नेता नहीं है। विधानसभा चुनाव लड़ना आसान बात नहीं होती है और विधानसभा के उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी का प्रयास है कि इस सीट को जीत करके बीजेपी से बदला, समाजवादी पार्टी से बदला लिया जाए, समाजवादी पार्टी को दिखाया जाए कि आप कहीं ना कहीं हमसे कमज़ोर हैं। लेकिन समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच यहाँ पर कांटे का मुकाबला होगा। आने वाले समय में जो भी रिजल्ट होगा वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यह सीट जो है हमारे हिसाब से कांटे के मुकाबले में होगी। सपा को जितनी ज़रूरत है इस सीट को बचाना, उतनी उससे ज़्यादा ज़रूरत है योगी आदित्यनाथ को साबित करना कि इस सीट को हम जो लोकसभा खो गए, हम विधानसभा जीत करके दिखाना चाहते हैं। लेकिन आपकी क्या राय है, यहाँ से चुनाव कौन जीतेगा, ये आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। 2027 का चुनाव अभी बहुत दूर है, 2027 की बानगी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।